नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संतोष और आप सभी का हमारे YouTube channel growth education point में स्वागत है। इस वीडियो में हम Nios के वोकेशनल सब्जेक्ट्स का असाइनमेंट जमा होगा कि नहीं होगा उसके बारे में बतलाएंगे। तो वीडियो पे बने रहिए और हम विथ प्रूफ के साथ इसमें बतलाएंगे कि आपको वोकेशनल सब्जेक्ट्स का असाइनमेंट जमा करना है या नहीं है, ये हम इस वीडियो में आपको बतलाएंगे। तो इस वीडियो को ज़रूर देखें, आपके मन में जो भी कन्फ्यूजन है वो दूर हो जाएगा। तो सबसे पहले आप स्टूडेंट लॉगिन पे जाकर लॉगिन कर लीजिए और लॉगिन करने के बाद डैशबोर्ड में आ जाइए। डैशबोर्ड में आने के बाद अब हम आपको पहले ले चलते हैं स्टूडेंट का आईडी कार्ड पे। तो यहाँ पे देखिए, इस बच्चे ने यहाँ पे पांच सब्जेक्ट लिया है, दो, दो, चार और एक पाँच, टोटल पांच सब्जेक्ट है। और इसमें वोकेशनल कोर्स जो है छः सौ बत्तीस है, छः सौ बत्तीस नंबर का जो कोड है ये वोकेशनल सब्जेक्ट्स का कोड है। तो यहाँ पे इसने पांच सब्जेक्ट लिया हुआ है, लेकिन जब हम इसका ट्यूटर मार्क असाइनमेंट डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें छः सौ बत्तीस कोड नहीं शो हो रहा है। इसका मतलब है कि हमें चार सब्जेक्ट्स का ही असाइनमेंट जमा करना होगा, वोकेशनल सब्जेक्ट्स का असाइनमेंट जमा नहीं करना होता है। तो इस चीज़ों को आप देख लीजिए, क्योंकि बहुत सारे मैसेज आता है व्हाट्सएप पे कि सर इसका असाइनमेंट हमें दे दीजिए, इसका असाइनमेंट चाहिए। तो हम आपको बतला देते हैं कि वोकेशनल सब्जेक्ट्स का असाइनमेंट नहीं होता है और किसी भी विद्यार्थियों को ये कन्फ्यूजन ना रहे कि हमको वोकेशनल सब्जेक्ट्स का असाइनमेंट जमा करना है। यहाँ पे पांच सब्जेक्ट्स का अगर आपने लिए हैं और उनमें से एक सब्जेक्ट वोकेशनल है तो वोकेशनल सब्जेक्ट्स का आपको असाइनमेंट जमा करने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे डाउनलोड ही नहीं होगा, उसका क्वेश्चंस ही नहीं है, वोकेशनल सब्जेक्ट्स का क्वेश्चंस ही नहीं है। TMA क्वेश्चंस रहेगा तभी हम उनको उनका हम सॉल्यूशन करेंगे और उसके बाद हम फाइल तैयार करके अपलोड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए अपलोड में भी हम आपको दिखलाते हैं कि अपलोड, अपलोड में भी आपको वोकेशनल सब्जेक्ट्स का ये जो कैटेगरी है, ये फाइल अपलोड करने का जो सेक्शन है ये नहीं शो हो रहा है। इसका मतलब है वोकेशनल सब्जेक्ट का आपको TMA नहीं अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे ड्यू डेट देख लीजिए, जो विद्यार्थी nios में एडमिशन लिए हैं और अभी तक आपने असाइनमेंट जमा नहीं किए हैं तो ड्यू डेट यहाँ पे देख लीजिए, अपना असाइनमेंट अपने हैंडराइटिंग में लिखकर जल्द से जल्द अपलोड कर दें ताकि आपको TMA marks मिले। तो यहाँ से अपलोड होगा, ब्राउज पे यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको फाइल शो होगा, फाइल शो होने के बाद वहाँ से आप अपलोड करके सबमिट कर पाएंगे। तो ठीक है, तो इस वीडियो में हमने देखा कि Vocational Subjects का असाइनमेंट नहीं होता है और आपको Vocational Subjects का TMA अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है, TMA फाइल बनाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पे जैसे कि सॉरी इस पे नहीं होगा, एक सेकेंड रुक के। लेकिन कुछ विद्यार्थी ये कहते हैं कि सर जब हम स्टेटस चेक करते हैं अपना तो यहाँ पे सर शो होता है 632 जैसे कि डाटा एंट्री ऑपरेशन है और यहाँ पे सबमिशन पेंडिंग लिखा हुआ है, तो सर TMA सबमिट करना है या नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे तो शो हो रहा है। तो मैं आपको बता दूं इसका, इसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे शो हो रहा है तो होने दो इसको, क्योंकि हम जहाँ पे जमा करेंगे, जहाँ अपलोड करेंगे, वहाँ हमको इस सब्जेक्ट्स के लिए जो सेपरेट कॉलम है अपलोड करने का वहाँ पे है ही नहीं। तो इसका सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिकल होगा और थ्योरी होगा, तो आपको घबराए, घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप अपना ये चार सब्जेक्ट्स का असाइनमेंट सबमिट कर दें और Vocational Subjects का ऑप्शन ही नहीं है सबमिट करने का, इसीलिए हमको सबमिट करना ही नहीं है। इसका सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिकल और वो, प्रैक्टिकल और थ्योरी का एग्जाम होगा। तो ठीक है, तो इस चीज़ों को आप देख लीजिए। और जो भी विद्यार्थी नए हैं हमारे चैनल पे, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और किसी भी स्टूडेंट को अगर असाइनमेंट चाहिए तो कांटेक्ट कर सकते हैं।